एवीपियस न्यूज टीम का सफर धीरे धीरे संबल जिले के असालत पूर जारई गाउं पहुचा जहां पर ग्राम प्रधान के पत बर इस समय श्रीमती आदेश हैं और इस गाउं में उनके द्वारा बारे सडकों का निर्मार कराया गया है साथ साथ एक खड़ंजा भी उनके कारेकाल में बना है तो छे नल उन्होंने रीबोर कराई हैं पंदरे आवाज भी बन चुके हैं और सो शोचाले की व्यवस्था भी उन्होंने कराई है इसकूल में सोचाले बनवाया और टंकी की फिटिंग भी उन्होंने समर सेविल के साथ में कराई है गाउं में उन्होंने 54 सौर उर्जा की लाइटे रोशनी के लिए लगाई है गाउं की आवादी की एदि बात करें तो 12,000 आवादी इस ग्राम पंचायती है जहां कुल 3600 बोटर है और राशनकार्ड धार्गों की संख्या यहां 1100 है साथ ही 400 परिवार ऐसे भी है जिनें अब तक राशनकार्ड मुहयान नहीं हो पाए है स्कूल की अगर बात करें तो यहां की इस्तिती पर अन्य गाउं से कुछ अच्छी दिखाई दी क्योंकि प्रात्मिक विद्याले में यहां पर 206 शात्राय पंजी करत मिले तो वहीं जूनियर हाई स्कूल में 90 केंद कि खाए औभी आबाधी के हिसाब से नहीं है तो कम से कम तीन सफाई के करमचारी बी अभी गाउं के लिए आवस्चक है शमचान घाट के विशें में उन्होंने बताया कि हमारे यहां संशान घाट की समस्या है शम्शान घाट भी बनवाना है इसके अलावा खेल का मैदान भी उनकी प्राथमिक्ताओं में दिखाई दिया उन्होंने कहा कि हमारे गाओं में एक तो पानी की टंकी की सबसे ज्यादा आवस्चता है क्योंकि आबादी अधिक होने के कारण और पानी ठीक ना होने की बज़े से यदि एक टंकी का निर्माड हो जाए तो गाओं के लोगों को साब सुथरा पानी बिलना शुरू हो मैं ग्राम असारत पर जा रही है जैसित चंदो सी जिला संबल गला बनी अगिला से ग्राम असारत में जा रहीगा पिरधान पती सुचील कुमार मेरे गाओं में चपन सोरुज़ा में लगवा दी हैं और चेनल जूहर करा दिये हैं गाओं में सीसी टायल्स का निर्मान भी बहुत अच्छा कराया है खरंजा भी परवाई हैं और नाले भी बन एक दू नाले भी मेंने बनवाई हैं और हमारे गाउं में लगवक 4,000 बोट हैं, 4,000 बोटों के हिसाब से हमारे गाउं में धंडासी के हिसाब से धंडासी बहुत कम आती है, मैं राज सरकार से और केंज सरकार से यही बात कहना चाहता हूं कि जितना गाओं जितना पैसा अगर आप सरकार भीजागी उतना ही अच्छा अच्छा काम होगा बिगास होगा और मैं एक बात यह कहना चाहता हूं हमारे जो गाओं है सहर से बिलकुल नजदीक है पैसा भी बहुत कमा दिया है और जो लेट्रिण सरकार ने भीज़ी है उसे अब पास कि हमारे जू गाहों है वो तो उडिया लगवग हुई चुके हैं हमारे गाहों में लगवग सो के आस्पा सोचाले आए हैं लेकिन मेरी एक रिक्वेस्टी है कि जब सोचाले का पैसा सरका कशालो विजते हैं तो लावार्थी अपने पैसे लेरो और आप अपने इस इस तरा बनबयाओ है जब पहले कम कुछम लावाइब चुछना यह इस ओपर भातग्गर नहीं है। व फार्चह सब्सकुल में वहारे टीन सेพung सिक थां, एक बाराने स्कीन कहीं है। तो तोनों स्कूलों में लेटरी जैन्स अलग और जैन्स अलग बनवा दिये और टंकी फिटिंग भी करा दिये समर्ण सेवली भी करा दिया है मेरे पहले मगान नहीं था और प्रदान जी ने नया मगान बनवा दिया बहुत अच्छे काम करा रहे हैं मैं अबरारों से प्रात्मी विद्याले जारही फट का हेड मास्टर हूँ और मुझे लगों कि यहां पे डिर साल हुआ है आया हुए मैं दिसंबर 2017 में मेरी यहां पोस्टिंग हुई थी और तब से मैंने यहां का चार्श रमाला है विवस्ता है पहले भी ठीक ठाक थी लेकिन जब से मैं आया हूँ तब से मैंने बहुतारे कारिये फ्रीमती आदेश देवी ग्राम प्रदान जारे के सहयोग से कराए है जिसमें बालक बालकाओं के स्वाचाले प्रथक प्रथक बनवाए गए जो की पंचाईत राज विवाग की निदीते बनी और आदेश कुमारी प्रदान जारे का बहुत सहयोग रहा मेरे आने पर यहां पर नल जो की नलकू बिवाग से लगा हुआ था उसमें पीला पानी आता था मेरी शिकायत करने पर उन्होंने तुरंत उस पर ध्यान दिया और रिवोर करा करके नल का इस्था करना पड़ा हमें चार दीवारी थोड़कर मशीन अंतल लानी पड़ी लेकिन वो भी हमने सहयोग से प्रदान जी के संभव किया और आज कुछ रीवोर पोरिंग में प्रदान जी ने अपने सहयोग से और विवाग के सहयोग से समढ़ से विल डलबा दिया है जिसने फानी के वहाई में वो चौक हो जाया करते थे बंद हो जाया करते थे सफाइ कर्मचारी भी विचारा प्रेसान हो जाता था शाफ करते हुए आप वो भली माति उनकी सफाही रखता है और बच्चे खेतों में जाने से रुके हैं, नहीं तो बहाना करके कि हम दो नमबर जा रहे हैं, सोच जा रहे हैं, जाके निकल जाते थे और पर डैलः लोटके नहीं आते थे, लेकि जब से यह वेवस्ता हुई यह सोचा लेगी, तब से बच्चों का ठेराओ भली माति रु प्रिदान बहुत बहुत तहीं दिल शुक्रजरुppe बच्चों पर्पोक्स समय समय पर आके हमके हम से हमक्षया को पूछते भी हैं प्रिदान पती और प्रिधान दोनो ही लोगए इस कारियों को भली मातीने भां, मैं उनका बहुत बहुत शुक्रजरु abbiamo